वैसे तो भारत में मौझूद हर प्राचीन मंदिर कोई न कोई रहस्य और उससे जुड़ी दिल्चस्प कहानियां छुपाए हुए हैं आज हम एक ऐसे ही प्राचीन मंदिर के बारे में आपको बताएंगे जो कि अमुलिक खजानों से भरा है लेकिन कहा जाता है कि इस मंदिर में यह अमुलिक खजाना इस मंदिर के सात्वे दर्वाजे के पीछे छिपा है और यह दर्वाजा खुलते ही हमें खजानों से भरा एक कमरा मिलेगा लेकिन अभी तक इस दर्वाजे को खोलने के हिमत कोई नहीं जुटा पाया है क्योंकि एक मानिता के अनुसार इस दरवाजे के पीछे छुपे खजाने की रक्षा एक विशाल काई शाप करता है और यह भी माना जाता है कि जिस दिन यह दरवाजा खुला उस दिन धरती पर बहुत बड़ी मुसीबत आ जाएगी नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं मिस्टीरियस स्टोरी और आज के एपिसोर अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक, कमेंट और सेयर जरूर करिएगा साथ ही हमारे आने वाले वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्क्राइब करना ना भूलिएगा तो आएए जानते हैं इस मंदिर की कुछ रहश्य में बाते यह मंदिर केरल राजी के तिरु अनंत पूरम में इस्तित है इस मंदिर को पत्म स्वामी मंदिर के नाम से जाना जाता है यह मंदिर भगवान विष्णू का है जो कि उनके एक रूप को शमरपित किया गया है इस मंदिर में भगवान विष्णू शेषना के उपर सोय हुए हैं इस मंदिर की कुल संपत्ति 1,32,000 करोन हैं और यह मंदिर दुनिया का सबसे धनी मंदिरों में से एक माना जाता है। मंदिर की देख भार का जिम्मा एक नीजी संथा द्वारा कराया जाता है। इस मंदिर की शंपत्ति को देखते हुए शरकार ने इस मंदिर के 6 दर्वाजे पहले ही खोल दिये हैं। और इन खोले के अच्छा दर्वाजों में से चर्टार को 1,32,000 करोन की संपत्ती मिली है इस मंदिर के सबसी रहश्य में दर्वाजे शात्वे दर्वाजे जिसको खोलने पर अभी विचार किया जा रहा है यह शात्वा दर्वाजा इसलिए नहीं खोला जा रहा क्योंकि एक मानिता के अनुसार इसके खुलने पर विच्व में प्रलय आने की बात कही गई है इस द्वार पर सर्प का एक चित्र बना हुआ है जो इस खजाने की रक्षा करता है इस द्वार को किवल मंत्रो चार से ही खोला जा सकता है यह किसी और तरीके से नहीं खुलेगा क्या भी कहा जाता है कि यह दर्वाजा जब कोई शिद्व पुरू सुद रूप से मंत्रो चार करेगा तब ही खुलेगा मंत्र गलत होने पर उस व्यक्ते के मृत्तु निश्चित है लेकिन फिर भी अभी तक इस दर्वाजे को नहीं खोला गया है और यह एक रहश्य बना हुआ है तो इस तो आज के वीडियो में बस इतना ही अगर यह वीडियो आपको फशन आया हूँ तो इसे लाइक कमेंट और सेयर जरूर करिएगा और हमारे आने वाले और भी रहश्य में वीडियो को देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्क्राइब करना न भूले हम आपसे फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार